स्वागत है आपका टूरवीत राकेश की इस फ्रेस एपिसोड में और आज हम बिहार इस्टेट के एक ऐसे डिस्टिक को एक्स्प्लोर करने वाले हैं जो अपने मंदिरों और तिर्चिस्तलों के लिए पूरे भारत में प्रसिद है एक डिस्टिक जो फेमस है दुनिया के सबसे लंबे सड़क पुलों में एक महात्मा गांदी सेतु के लिए और यहीं पर इस्टित है सिखों के अंतिम ग्रोसरी गोविंदी सिंग जी का वह पवित्र जनमिस्थान जहां पर हर साल लाखों की संख्या में सिख्षर धालों माथा टेकने के लिए आते हैं यह वे सहर है जिसका भारत की आजादी में भी बहुत बड़ा योगदान माना जाता है जी हाँ एक सिटी जिसकी स्वान यहाँ पर इस्टित एक महावीर मंदिर जो उत्तर भारत का दूसरा सबसे बड़ा धार्मिक मंदिर है और तो और यह वे डिस्टिक है जहाँ पर इस्थित है दुनिया के सबसे पुराने विश्व विद्धैलों में एक नालंदा विश्व विद्धैले जिसकी स्थापना 445 सिसा पुरू में हुई थी यह वे विश्व विद्धैले जहाँ पर भगवान महाविर हो या भगवान बुद्धे सभी ने अपनी धार्मिक वैख्यान दिये फैक्ट व यह है कि यहाँ की लाइपरेरी में हज्यारों किताबे होने के साथ साथ 90 लाग पंडू लेपिया रखी हुई है जी हाँ हम बात करने वाले हैं तो सिटी ओफ नॉलेज पटना डिक्स्टिक के बारे में बस दोस्तों आप से एक ही रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को एंट तक जरूर देखिएगा आपने पटना डिक्स्टिक से जुड़े ऐसा वीडियो पहले कभी नहीं देखा होगा तो सुरू करते हैं आज के इस सांधार वीडियो को और जानते हैं पटना डिक्स्टिक से जुड़े कुछ इंट्रेस्टिंग फैट्स और इंफॉर्मेशन मैं हूँ सिल्पी और आप देख रहे हैं आपका अपना यूटूब चैनल टूर्वीत राकेश दस सिटी ओफ लेजन पटना जो मौझूद है इंडिया के स्टेट बिहार के साउट पार्ट में जो सिल्क सिटी भागलपूर से करीवन 250 किलोमेटर लीची सिटी मुझब परपूर से करीवन 70 किलोमेटर वहीं उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनों से करीवन 500 किलोमेटर की दूरी पर बसा हुआ है जो सेयर करता है अपनी बॉंडरी टोटल 9 डिश्टिक के साथ टोटल 3202 किलोमेटर में फैले पटना जिले की जन संक्या 2011 की जनगर्णा के अनुसार 58 लाग के आसपास है दोस्तो पटना बिहार की राजधानी जिसका नाम सुनते ही कुछ लोगों के जहन में गंदी सडके बेकार राजनीती और सारवजनिक वहानों में ठसे हुए लोगों की छवी दिमाख में चलने लगती है लेकिन क्या आपको पता है कि आरे भठो या फिर चान की ये सभी लोग पटना से ही थे आपको इस सहर में आने के बाद धरम और संस्कृती का एक मिला जुला रूप देखने को मिलेगा तभी तो कहा जाता है कि भारत की असल छाप देखनी है तो पतना की सेर करना अवश्चक है इस सहर की स्थापना 490 इसापूर मगदकाल में हुई थी जिसे पाटली पूत्र के नाम से जाना जाता था माना जाता है कि पाटली एक प्रिंड की प्रजाती है जो से पतना में ही पाए जाती है और उसी पर इसका नाम पतली पूत्र पड़ा लेकिन वर्तमान समय में ये सहर पटना के नाम से जाना जाता है जो कि बिहार के राजधानी होने के साथ साथ इस राजे का सबसे बड़ा सहर भी है भारत की आजाती में पटना का विशेश योगदान रहा है निल की खेती के लिए चमपारन अंदोलन और भारत छोड़ो अंदोलन की सुराथ पतना से ही हुई थी वहीं ये सहर सिखो के अंतिम समराट्शिरी गुरू गोविंद सिंग का जनम स्थल भी है जहां देश वी देश के लाखो सिक्षर दालू यहां के पटना साहिब गुरु दुआरे में माथा टेकने आते हैं क्या आपको पता है दुनिया के सबसे लंबे सड़क पूलों में से एक पटना में इस्थित है जो 5575 मिटर लंबा है इसे महात्मा गांदी सेतु के नाम से जाना जाता है और तो और भारत का एक महत्र राष्टी अंता देश यह नोका यान संस्ता पटना साहर के गया घाट में इस्थित है नहीं पटना से चार नदिया कुजरती है गंगा सोन गड़क और पुनपुन नदी तो यह सहर सडक मार, रेल मार, हवाई मार द्वारा देश के सबीद बड़े सहरों से जुड़ा हुआ है वहीं इस सहर में छोटे बड़े बस्त रेलवे स्टेशन है जिसमें सबसे बड़ा यहां का पटना जवसन यह एक विश्वशतरिय रेलवे स्टेशन है जहां पर यात्रियों के लिए हर सुविधा मौजूद है और यहां के सिटी सेंटर से 5 किलो मिटर साउट वेस्ट में मौजूद है जैप्रकाश नारायन इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो इस देश का अठारवा सबसे बीजेश्रे एयरपोर्ट माना जाता है वहीं अगर हम बात करें इस सहर के रोड नेटवर के बारे में तो पटना को दा सिटी ओफ लाइ ओवर के नाम से जाना जाता है लेकिन यहां की ज़्यादतर सटकों की चोणाई कम होने के कारण यहां पर ट्राफिक जैम की समझ से आम है हाला की इससे निजात पाने के लिए इस सहर के बाहरी हिस्सो में 140 किलोमेटर लंबी राउंडिंग रिंग रोड पर काम चल रहा है जिसके बन जाने के बाद सहर पर पढ़ने वाले ट्राफिक का बोज कुछ हद तक कम होगा साथ ही पटना के बाहरी इलाके भी तेजी से डबल अफ होंगे वेल अब जान लेते हैं पटना के फेमस फूर्च और यहां के कुछ टूरिस प्लेसिस के बारे में पटना सहर अपने खान पान के लिए काफी फेमस है जहां पर आप दुनिया भर के लजी डिशिस का मजा ले सकते हैं लेकिन सबसे फेमस यहां का लिटी चोखा है वैसे तो दोस्तों यह एक साधरन खाना है जिसे अमीर गरीब सभी अफोर्ड कर सकता है एंड वहीं पटना में घुमने फिरने की जगह की बात करे तो आप गोला घर, गांधी मैदान, अगम कुआ, पटना साइबा, महाविर मंदिर, पटना म्यूजियम, इको पार्क, बुद्धा, स्मिर्थी पार, एन, आईटी घाट, संजय गांधी, बायलोजी पार्क जैसी जगों सकते हैं, तो दोस्तों ये हैं पटना डिश्टिक के बारे में एक कंप्लेट वीडियो, आपको इस वीडियो में क्या अच्छा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरू लिखिएगा, वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, और साथ ही साथ इस चैनल को सब्स कि एसनल के बारा मी तक हाष बॉक्स का खाण में पसंद डार के बारा कक खाण साथ बुच्छा का नहीं हैं घो क्षाण साझार कीजिक का इससला का में एक कुछाईHz पना दोते हैं जर आपको याँएगma हैं एक कि बारा याओ क्वािन को याद्यों सकती हैं en 19 boreas dill striving with ए